तीन बेहनों की लालची भावी करिश्मा, रेश्मा और मनिशा तीन बेहने हैं उनका एक भाई भी है मयंग मयंग अपनी बेहनों को बहुत प्यार करता है लेकिन मयंग की पत्नी सविता इस मामले में मयंग से बिलकुल ही अलग है वो अपनी ननदों का जितना बुरा कर सकती है उतना बुरा करती ही रहती है और अपनी ननदों पर हुकम भी चलाती है करिश्मा, करिश्मा तुमने अभी तक नाष्टा नहीं बनाया तुम्हारे भाईयक आफिस जाने में देर हो रही है हाँ भावी बस अभी बनाती हूँ का रेश्मा तुम ये धीलापन छोड़ दो कल को पराय घर जाना है वहाँ अगर तुम इस तरह से काम करोगी तो लोग क्या कहेंगे कि माने और भावी ने कुछ सिखा नहीं और तुम्हारी दोनों बहने कहा है अब रेश्मा मार्केट गई है और मनेशा सो रही है क्या सुबह के आणड बज रहे है और ये महरानी अभी भी सो रही है ये कहते हुए सभी ता अपने सास दुरगा देवी के पास चाती है माजी देख रही हो अपनी बेटियों के तौर तरीके क्या हुआ बहू सुबह सुबह क्या कर दिया मेरी बेटियों ने आरे एक तो अभी अभी उठकर किचन में गई है दूसरी सुबह सुबह बहार चली गई और तीसरी अभी तक सो रही है क्या करूं मैं इन दिनों का मैं तो परिशान हो गई हूँ सवीता सीधा मनीशा के कमरे में जाती है और उससे कहती है महरानी जल्दी उठो सूरज सर पर आ गया है भावे थोड़ी दिर और सोने दो ना मैं रात को लेट सोई थी वो क्या है ना यूनिट टेस्ट चल रहे है शराफत से उठती है या नहीं मनीशा जल्दी से उठकर बात्रों में चली जाती है सभी आराम से बैट कर नाश्ता कर रहे होते कि तभी रेश्मा बाजार से हाथ में सामान ले आ जाती है रेश्मा को देखते ही सवीता उस पर बरस पड़ती है लो आ गई महरानी ऐसा भी क्या सामान लाना था जो सुबह आख मलते ही बाजार की तरफ रवाना हो गई भाबी कल आप ही तो चीख रही थी कि घर का सारा सामान मुझे ही लाना पड़ता है घर में किसी को भी किसी काम से कोई लेना देना नहीं है अब मैं बाजार जाकर सामान ले आई तो आपको इस बात से भी तकलिफ हो रही है देख रही हो माजी अपनी बेटी की सुबान कैजी से भी तेज चलती है और मायां का आप आप तो कुछ कहेंगे नहीं अपनी लाडली बेहन को रेश्मा अपनी भावी से ऐसे बात नहीं करते चलो माफी मांगो भया मैं क्यों माफी मांगो आप भावी से बुली न कि हम पर कम हुकम चलाया करे हम इस घर की बेटिया हैं और आपकी पतनी की ननद है नौकरानी नहीं लो कर लो बात इनकी भलाय के लिए कुछ भी बोलो तो इन्हें बुरा लग चाता है इस घर में यहीं इसत है मेरी देख लो माजी आपकी बेटिक इस लहजे में मुझसे बात कर रही है सवीता वहां से चली जाती है मयंग को बहुत गुसा आता है वो वी वहां से चला जाता है फर करिशमा रेशमा को समझाती है रेशमा तुम्हें भावी से माफी मांग लेनी चाहिए थी ना लेकिन दिदी मैंने कुछ किया ही नहीं तुम्हें माफी क्यों मंगो हाँ का रेशमा दिदी रेश्मा दिदी जैसे ही घर में आयी भावी ही उनपर चिलला रही थी हाँ मैं मानती हूं कि गलती भावी की थी मैं तो इसलिए बोल रही हूं कि भावी ने मा को तो पूरी तरह अपने वश्में कर लिया है वो हमारी बाद सुनती ही नहीं मायंग भाया हमारे लिए हमेशा खड़े रहते हैं, इसलिए उनकी बात का मान तो तुम्हें रखना चाहिए था ना? एक दिन मैंग अपनी तीनों बेहनों के लिए गिफ्ट लाया, करिश्मा ये तुम्हारे लिए हार का सेट, करिश्मा तुम्हारे लिए संदर सी ड्रेस, और मनीशा तुम्हें किताबे पसंदेना, तुम्हारे लिए किताबी लाया हूँ, थैंक यू भाया, थैंक यू भाया, करिश्मा, तुम्हारा नेकलिस कितना सुन्दर है, ये भाईया कहां से ले आया होंगे मैंने भाईया को तीन दिन पहले फोन पर ये डिजाइन दिखाया था और आज भाईया ये ले आए सवीता तो अपनी नेनदों की गिफ्ट्स देखकर जल गई और करिश्मा का नेकलिस तो उसे भी बहुत पसंद आया था अपनी बेहनों के लिए कितना अच्छा नेकलिस लेकर आया है मुझे कभी कोई गिफ्ट नहीं दिया मैं आज ही ये हार चुरा लूँ रात में सवीता करिश्मा का हार चुरा लेती है और इसी तरह उसे अपनी ननदों की जूबी चीज अच्छी लगती वो उसे मांगती नहीं बलकि रात के अंधिरे में चुरा लेती इसी तरह दिन बीटते गए और सवीता ने मैंक के दिल में भी उसकी बहनों के लिए नफरत पैदा कर दी एक दिन मैंक ने करिश्मा और रेश्मा के लिए रिष्टा देखा और ये बात उसे घर में सबको बताई मा करिश्मा और रेश्मा के लिए बहुत अच्छा रिष्टा आया है वो लोग कल इने देखने आ रहे हैं आप और सवीता मिलकर सारी तैयारी कर लेना ये सुनका करिश्मा और रिश्मा खुश हो जाती है लेकिन सवीता सोचती है अगर इन दोनों बहनों की शादी हो गई तो घर और बाहर का काम कौन करेगा मनिशा तो एक नमबर की काम चुर है उससे तो किसी बात की उम्मिद लगाना ही बेकार है मुझे इस शादी को रोकना होगा अगले दिन सभी लड़के वालों की इस वागत की तयारी करने में लगे होते है तब ही मैंक अपनी बेहनों से आकर कहता है तयार होगी तुम दोनों देखो दोनों लड़के बहुत अच्छे हैं मैं कोई कसन नहीं छोड़ना चाता इसलिए तुम उनके सामने अच्छे से बीहेव करना और अपनी भावी से लड़ने मत लग जाना करिश्मा तुम वो नेकलेस पहन लो ना जो मैं तुम्हारे लिए लाया था भाईया मैं बहुत देर से वो नेकलेस रोन रही हूँ लेकिन मुझे मिली नहीं रहा क्या तुमने नेकलेस खो दिया तुम्हें पता भी है वो कितना मैंगा था तुम कोई काम धंग से नहीं कर सकती मैं गुस्सी में वहाँ से चला जाता है थोड़ी दिर बाद लड़के वाले भी आ जाते हैं वो दोनों बहनों को पसंद कर लेते हैं और रिष्टा पक्का हो जाता है लेकिन सवीता के दिमाग में तो कुछ और ही खिटड़ी पक रही थी वो पंडी जी के पास करिश्मा की कुंडली लेकर जाती है और उन्हें पैसे देकर करिश्मा की कुंडली बदलवा दीती है जब लड़के वालों के पास करिश्मा की कुंडली जाती है तो वो दुरका को फोन करते हैं बहन जी हमने करिश्मा की कुंडली अपने पंडी जी को दिखाई थी आपकी बेटी की कुंडली नहीं बलकि दोशों का पिटारा है देखे मैं और मेरे पती इन से बातों में बहुत विश्वास करते हैं इसलिए हम आपकी बेटी से अपने बेटी की शादी नहीं करा सकते इस तरह करिश्मा का रिष्टा तूट जाता है और सभी घ़रवालों को बहुत दुख होता है अब कविता सोचती है चलो करिश्मा का तो रिष्टा तूट गया अब रिष्टा का भी रिष्टा तोड़ना है क्या करो क्या करू अब सभिता आवाज बदल कर किसी unknown number से रेश्मा की होने वाले सिसुराल में फोन करती है हेलो मैं कौन हूँ कौन नहीं ये आपके लिए जानना ज़रूरी नहीं बस इतना सुनलो कि रेश्मा का दो साल से किसी के साथ अफैर चल रहा है बस रेश्मा का रिष्टा तोड़वाने के लिए सविता का इतना कहना काफी था अब रेश्मा का भी रिष्टा तूड़ गया मयंक और दुरगा देवी ने रेश्मा को खूब खरी खोटी सुनाई और उससे बार बार उस लड़के के बारे में पूछने लगी आप दुनों मुझे क्यों परेशान कर रहे हो अरे कोई लड़का होगा मेरी लाइफ में तो मैं बताऊंगी न जब कोई है नहीं तो कहां से लाओं में कोई लड़का तो तेरे होने वाले सुसरार बालों को फोन किस ने किया था माम मैं नहीं जानती किस ते फोन किया था, मैं सच कह रही हूँ मैं तो पहले ही कह रही थी, इसकी लगाम खीच कर रखो, लेकिन मेरी सुनता ही कौन है अब चुपरेए भाबी, ये सब आपका ही क्या धरा है अब तीनों बहनों को विश्वास हो जाता है, कि ये सब उनकी भाबी ही कर रही है तीनों बहने अपनी भाबी को सबक सिखाने के लिए एक वकील कर लेती है, और घर में हिस्सा मांगा देखो भाईया, माबाब की जायदात में जितना बेटों का हक होता है, उतना ही बेटियों का इसलिए इस गर के चार हिस्से होंगे, और हमें अपना हिस्सा चाहिए मैंने तुमारे लिए क्या-क्या नहीं किया, और तुम इस गर में हिस्सा मंग रही हो भाईया आप और माँ हम बहनों की कोई बात नहीं सुनते हो और भावी हमारी शादी नहीं होने देगी क्योंकि उन्हें लगता है कि आप हमारी शादी में ज्यादा पैसा लगा गई और उन्हें हम जैसे फ्री की नौकरानी कहा मिलेगी तो हम भाबी के साथ तो रह नहीं सकते हम बहनों को अपना हिस्सा चाहिए तुम्हें शेर माने चाहिए अपने भाबी पर ऐसा हिसाम लगाते हुए वो तुम्हारे बारे में कितना सोचती है हाँ मा भाबी हमारे बारे में बहुत सोचती है दिन रात पस यही सोचती रहती है कि किस तरह से अपनी तीनों ननदों को परिशान करो और कभी मुझे पढ़ने भी नहीं देती। दोनों बेहनों का रिष्टा भी तो इन्हों नहीं तुड़वाया है और रात में हमारे कमरे में आकर हमारी चीज़ें भी चुराती हैं। और दुरगा को भी अपनी गलती का एहसास हो गया। अब सभीता खुद करिश्मा और रिष्मा के लिए अच्छा रिष्टा ढूंटी है और उनकी शादी करवादी। वैसे तो तुझ में कोई कमी नहीं है पर तेरे दात दात इतने पीले कैसे है बेटा। कैसे मतलब कोई सरजरी थोड़ी न कराई है वो तो क्या नाम में ब्रश्टी करती थी तो पीले हो गए। अब क्या करो आपका है तो लाल कर वाल हो या पिर काले या या ये क्या है क्यों मां से लड़ रही हो लड रही हूं अरे मैं लड रही हूं या यह बूल रही है कि दाथ पीले है पीले अरे तपस्या थोड़ी ना किया है इन्हें पीले करने के लिए बकाइदा ब्रश नहीं किया है बिस साल तक तब जाकर जी कैसी बात कर रही हो ये उस वक्त तो पीले नहीं थे जब हम लोग तुम्हें देखने आये थे अरे तब साफ करवा लिया होगा डेंटिस्ट के पास जाकर अब देखो क्या से पीले पीले लग रहे है रंचना सास की तरब कुस्य से देखती है फिर शुरू हो गई पीले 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 अरे पीले तो तब भी थे जब मेरे हाथ का रजगुला उड़ा उड़ा कर खा रही थी और बोल रही थी लड़की नहीं गुणों का खजाना दे रहें भाई साबा खैब अब लोग करते भी तो क्या करते पीले दाथ वाली बहु पल्ले पड़ी थी तो जेलना तो था ही एक दिन किर्टन में रंजना गाना गा रही थी अरे कामला बहान मा का दुआ आ रहा है या तो सब शुद्ध हो कराता है फिर अपनी बहु को ब्रश भी नहीं कराती तुम दूर से पीले पीले दाथ भक्ती में बाद आउत पन्ना कर रहा है अब माबाप तो इसके जैसे तैसे निपता दिये ये नहीं सोचा कि सास कैसे संभालेगी सास बहु को लेकर घर आ जाती है लेकिन सोच लेती है कि आप इसे लेकर कई ही नहीं जाएगी अगले रोज बहु कहती है अरे क्या हो गया? मंदे नहीं जाना क्या किर्टन का वक्त हो रहा है मेरी मधुरवाणे से काना जिट जागते है और सोते हैं आप तो जानती है ना उनकी भक्ति में कितना मन लगता है मेरा वो क्या है ना तब ये ठीक नहीं लग रही है मेरी आराम करूंगी मैं तप्या ठीक नहीं लग रही अभी तो मितुन के गाने पर नाश रही थी आप और आप बोल रहे हैं कि तप्या ठीक नहीं लग रही अरे भक्ती में मन लगा लो सासुमा उपर जाना है क्या मू दिखाऊगी आप हां सांस को बहु की बात पर गुस्सा आ जाता है मैं क्या मूँ दिखाऊंगी इसकी चिंदा तो ना वकर समझी अपने मूँ की चिंदा कर जो ये पीले पीले दात लेकर हर जगह पहुंच जाती है पता है लोग कितना मजाग बनाते हैं ना जी ना मैं नहीं जाना कहीं तेरे साथ तो ये बात है कोई ना मत जाओ मैं अपने कमरे में ही बैट कर भक्ति कलूँगी उपर वाला दाथ थोड़ी ना देखता है मन देखता है भाव ना देखता है और अरा बोस बोस तू सब कुछ दिखा बस ये सफेज चमकदा दात ना दिखाना किसी को है जाए यहां से बहो को सास की बात का कोई फर्क नहीं पड़ता वो तो जैसी थी वैसी ही रह जाती है सुब नहा कर किच्चन में खाना बनाना फिर खाना खाना किर्तन भजन करना और सो जाना एक दिन माजी मैं सहल की घर जा रही हूँ शाम को लेट आऊंगी हो हो तो जाना मैंने कौन सा तिर्यार तिकानी है गर पर बैठ कर रंजना सहल की घर जाती है जहां वो पार्टी में जाने की तैयारी कर रही होती है अरे शिखा कहा जाने की तैयारी कर रही है मैं गलत वक्त पर आ गई क्या अरे नहीं यार उन तो सही वक्त पर आई है मैंने ये साड़ी और जूलरी निका लिए यार शाम को इनके ओफिस के एक पार्टी में जाना है बताना कैसा लग रहा है ये सब नहीं यार इस ट्रेस के साथ तो वो वाले जूलरी अच्छी लगेगी हाँ हाँ सही बोल रही है मैंने ध्यान ही नहीं दिया बसे तो हमेशा से मस्त फैशन सेंस रखती है तो तो बड़ा जाती होगी ना पती के साथ पार्टी में रंजना कुछ नहीं बोलती बस सोचती है कि यार काशी बात सही हो जाती पर मैं क्यों नहीं जाती पार्टी में, क्या इन लोगों की कोई पार्टी होती नहीं होगी रजना घर आती है और रात में पती से सवाल करती है एक बात बताईए, आप मुझे किसे पार्टी में क्यों नहीं ले जाते क्या आपकी यहां ओफिस में पार्टी नहीं होती पती बिचेरा क्या कहता कि दाथ पी रहे है तुम्हारे इसलिए अरे कोई पार्टी होती नहीं हम लोगों के ओफिस में तो कहां से लेकर जाओं और मार्केट, मॉल, कहीं वीकेंड घूमना, कहीं तो अरे यार, सारे हफ़ते में एक चुट्टी मिलती है तो सोचता हूँ क्या आराम ही कर लो, क्यों? रंजना मन मार के रह जाती है पहले कभी सास के साथ मंदिर जाया करती थी लेकिन वो भी सास ने ले जाना बंद करती है घर बैठी बैठी रंजना बूर हो जाती है तब ही उससे आइडिया आता है और हूँ पाई के जाने का सोचती है सासु मा, तो दिनों के लिए मम्मे की कर जा रही हूँ अच्छा ठीक है, आराम से जा और हाँ, मा से कुछ अच्छी आदत सीख कराना कि क्या से शरीर के हर बाग कितना दाथों की सफाई भी ज़रूरी होती है समझी शुरू हो गई ना वो लोग आपकी तरह नहीं है कि छोटी छोटी बात का बतंगड बना दे उन लोगों के लिए मैं माईने रखती हूँ ना कि मेरे पिले पिले दाथ रंजना मा को बिना बताए उन लोगों को सप्राइज देती है लेकिन जैसे ही वो दरवाजे पर पहुँचती है अंदर देखती है कि घर वाले कहीं जा रहे होते है मा काश रंजना दिदी के दाथों वाली प्रॉब्लम नहीं होती तो वो भी हम लोगों के साथ चलती ना बुवाजे की बेटी की शादियों है हाँ बेटा लेकिन अब उसे कौन समझाए क्यों उसको उसके पिले दाथ नहीं दिखते लेकिन उसके आसपास की लोगों को कितना इंबरेसिंग फील कराते है मुझे तो कितनी बार उसके स्कूल की टीचर ने शिकायत की कि उसके साथ कोई लड़की बैटना भी नहीं चाथी और नहीं कॉलेज में कोई उससे बात करना चाता था लेकिन पता नहीं क्यों उसी ये बात समझ में नहीं आती कोई कमी नहीं है उस लड़की में बस यही के डाथ पिले है वो तो भला हो जीजाजी और उनकी मा का जो दीदी को जैसी है वैसे ही रखा हुआ है रंज्रा को अपने घरवालों की बात सुनकर बहुत दुख होता है वो सोचती है कि वो क्या करे लेकिन फिर वो सीधा डेंटिस्ट के पास जाती है अपने दाथ चमकाती है और कसम खाती है कि वो रोज ब्रश करेगी और क्या हो गया तुम तो दो दुनों के लिए गई थी ना पर कोई ना अच्छा है चलो आ गई तो रेंजना सास के सामने आकर खड़ी हो जाती है और पूरी स्माइल करती है उसके चमकदार दातों को दिखाती हुई माँ मुझे माफ कर दीजिए मैंने आप लोगों को बहुत एंबरेसिंग फिल करवाया मैं आज से रोज ब्रश करूँग इमानदार मिठाई वाला एक गाउ में महिश नाम का एक हलवाई रहता था उसके दुकान दूर दूर तक मशूर थी आसपास के सभी गाउवाले महिश की दुकान से ही मिठाई लेते थे भई मज़ा आ गया क्या लजीज रबडी है यह लड़ू भी लीजिए शुद्ध देसी घी के हैं आज ही बन कर आए हैं लाओ भई लाओ एक किलो लड़ू भी बैक कर दो महिश का एक बेटा था रवी रवी ने पढ़ाई छोड़ दी थी और वो दिन भर घर में ही बैठा रहता था उठ बेटा रवी आज मेरे साथ दुकान पर चल मैं वहाँ क्या करूँगा पापा अरे दुकान दारी सीख बेटा आगे चल कर ये सब तुझे ही तो संभालना है मुझे ये सब कुछ नहीं संभालना मैं वीडियो गेम खेलूँगा फिर दोस्तों के साथ बाहर जाओंगा ये भगवान इसे थोड़ी अकल दे दो ऐसे ही चलता रहा तो आगे न जाने इसका क्या होगा महेश बड़़ाता हुआ दुकान चला जाता है दुकान पर ओ घसिटा राम मुझे थोड़े चक्कर आ रहे है जरा पानी दोलाना जे जे मालेक सुन मैं घर जा रहा हूँ आज दुकान तू संभाल ले जैसा आप कहे मालेक महेश बिस्तर पर लेटा है आपको बहुत तेज बुखार है एक हफ़ते पेटरिस्ट करनी होगी और ये दवाईया लेनी होगी हाई राम ये क्या हो गया आपको मैं तो एक हफ़ते में ठीक हो जाऊंगा पर दुकान कौन संभालेगा आप फिक्र ना की जी जी मैं रवी को समझा कर दुकान भीज दूँगी आप बस जल्दी से अच्छे हो जाईए जी अगले दिन रवी दुकान पर पहुँचता है आईए आईए मालिक मैं आपी का इंतजार कर रहा था क्यों? ये मेरी दुकान है मैं जब जी चाहें आओ तुम लोग सुबह से आकर काम पर लग जाया करो समझे जी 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 मालिक दर ऐसल लड़ू बनाने है तो घी लेने जाना है पाच हजार रुपे दे दीजी पाच हजार? तुमारा दिमाग तो ठीक है इतने महेंगे लड़ू बनाएंगे तो मुनाफ़ा क्या होगा? पर देशी घी भी तो बहुत बहेंगा है ना मालिक? क्या जरूरत है देशी घी की? डालडा ले आओ पर मालिक? मुझसे बहज मत करो जितना कहा गया है करो और क्या-क्या बन रहा है? मावे की बर्फी मालिक? मावा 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 अहाँ तभी उसकी नजर एक डब्बे पर पड़ती है ये क्या है? ये रवा है मालिक एक काम करो हर एक किलो मावा में 200 ग्राम रवा मिला दो पर बर्फी का स्वाद बिगड़ जाएगा मालिक जितना कहा है करो अब जाओ यहाँ से अगले दिन क्या बात है रवी बाबू? आपके पापा दिखाए नहीं दे रहे अब उनकी तब्यत खराब है अच्छा भाई अच्छा बस उन्हें ये बताना था कि वो आज आये नहीं तो उनकी मिठाए बड़ी बेस्वाद लग रही है लेना है तो लो वर्ना चलते बनो अरे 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 ये कोई तरीका है ग्रहाक से बात कर देखा चलो भाई चलो यहाँ से चलो अगले दिन भाईया कल जो मैं लड़ू ले गया था उनका स्वाद बड़ा बेकार लगा महेश बाबू का नाम सुनकर बड़ी दूर से आया था दोसो रुपय में इससे अच्छा और क्या मिलेगा सुबा सुबा मनूस बाते मत करो पूछ लेना है तो लो पन्ना फूटो यहाँ से रवी के इस व्यवार के चलते दो-चार दिनों में ही ग्रहकों का आना कम हो जाता है मैंने तो सोचा था कि कम पूझी में ज्यादा मुनाफ़ा होगा पर यहाँ तो गाटा हो रहा है अखे चक्कर क्या है लगता यह दुकानदारी मेरे बस की नहीं महेश ठीक होकर दुकान लोटता है तो घसीटा राम उसे सब कुछ बताता है हे भगवान इसने तो मेरी सालों की मेहनत पर पानी फेर दिया अब क्या करेंगे मालिक कुछ नहीं सबसे पहले तुम पहले की तरह शुद्ध और अच्छी मिठाया बना और मुझे गाओं के उन सब लोगों के नाम बताओ जिनसे रवी ने बत्तमीजी की रवी कल सुबह दुकान पर आ जाना बहुत जरूरी काम है मुझे नहीं आना मैंने एक हफता दुकान संभाल ली है अब संभालो आप दुकान तो तुने जैसे तैसे संभाल ली पर सीखा कुछ नहीं कल तुझे बहुत जरूरी सीख देनी है रवी पैर पटकता हुआ बाहर चला जाता है अगली दिन ये ले ताजी शुद्ध मिठाईया मैं इतनी मिठाईयों का क्या करूँ इन्हें उन सब के घर दे कर आओ जिन से तुमने बत्तमीजी की और साथ में माफी भी मांग लेना अरे पर मैंने तो सिर्फ उने बेटा घर आया महमान और दुकान पर आया ग्राहक भगवान के समान होता है अब तु जल्दी जा और कल से कमाल देखना रवी उन सबी चार-पाश लोगों के यहां जाकर मिठाई देता है और माफी मांगता है अगले दिन दुकान पर ग्राहकों की भीड लग चाती है मान गये महेश बाबू आपने तो आते ही घर तक मिठाई विजवा दी बस मेरे बेटे की गुस्ताकी को माफ कर देना भाई उसमें अब तक बच्पना है हाँ हाँ आपके लड़ू के बदले हर चीज की माफी है भाई आज तो मेरे पडोसी भी आपकी उदारता देखके दंग रह गये इतनी बड़ी दुकान के मालिक का बेटा घर तक माफी मांगने आया भाई रिष्टे निबाना तो कई आप से सीख है बस आप लोगों की दया है ताजी रस्मलाई आई है लेंगे आप हाँ भाई हाँ दो सु ग्राम पैक कर दू शिक्षा सफलता पाने के लिए इमानदार और विनम्र होना बहुत जरूरी है ये कहानी है लक्षमी की जो सेट बलदेव सहानी के घर की लक्षमी थी लक्षमी के तीन भाई थे जो गाउं के साहुकार थे तीनों के तीनों हटे-कटे और तंदुरस थे और लक्ष्मी अपने तीनों भाईयों की जान थी जब लक्ष्मी अठारा वर्ष की हुई तो सेट जी ने लक्ष्मी की विभा के लिए घर में पंडिजी को बुलाया यजमान बेटिया की कुंडली जिस युवक से मिल रही है वो एक बहुत ही साधारन परिवार का है अरे उससे क्या फर्क पड़ता है हम तो अपनी बेटी को अपने घर ही रखने वाले हैं हमें तो घर जमाई चाहिए लेकिन यजमान मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ संभव है ये युवक घर जमाई नहीं बनेगा तभी सेड़ जी की बेटी सेड़ जी के पास आई और उनके कानों में कुछ फुस फुस आई उसकी बाते सूनकर सेड़ जी के चहरे पर मुस्कान आ गई ठीक है पंडित जी आप शादी की बात आगे बढ़ाईए और फिर कुछ महिनों में लक्ष्मी की शादी एक बहुत ही साधारन युवक विमल से हुई शुरू-शुरू में दोनों की अच्छी बन रही थी और विमल की मा सरीता भी बहुत खुश थी एक दिन सोते वक्त लक्ष्मी ने विमल से बात की ना इस घर में ढंका सोफा है ना गदेदार पलंग और ना ही टीवी एजी आप मेरे साथ मेरे पापा के घर चलिए ना वहाँ सब कुछ है नहीं लक्ष्मी अब यही तुमारा घर है तुम्हें इसी घर में रहने की आदत डालनी होगी उस दिन के बाद लक्ष्मी हर छोटी छोटी बातों पे विमल से जगड़ा किया करती उनके बीच बात इतनी बिगड़ गई कि अब लक्ष्मी कभी बेलन तो कभी बरतन फेक फेक कर विमल को मारती विमल बेटा ये क्या है तुम दोनों ऐसे लड़ क्यों रहे हो मा ये रट लगाए बैठी है कि मैं भी इसके साथ इसके बाप ये घर में जाकर रहूं घर जमाई बन कर भला मैं ये कैसे कर सकता हूं और इसी लिए हमारी रोज अनबन होती है एक कामकर तू उसे अच्छे से समझा कि अब यही उसका घर है अगले दिन फिर से लक्षमी विमल को अपने घर जलने के लिए जोर डालने लगी आप मेरे साथ मेरे घर चलिए आपको यहां गरीबों को तरह जीने की कोई जुरूत नहीं है मेरे पापा के पास सब कुछ है मैंने तुम्हें कितनी बार बोला है मैं घर जमाई नहीं बनना चाहता हूँ अगर आप खुद से मेरे साथ नहीं चलोगी तो मैं मेरे भाईों से बोल कर आपको जबर्दस्तियां से उठवा लूँगी बहु की ये बात सुनकर सरीता को अपने बेटे की चिंता सताने लगी सरीता बहुत दूर एक बाबा जी के पास गई और उन्हें अपने पूरी दुख भरी दास्तान बताई अब आप ही बताईए बाबा जी मैं अपने बेटे को बचाने के लिए क्या कर सकती हूँ ये ताकतवर इंसान ऐसे ही होते हैं हमेशा निर्बलों को दबाना चाहते हैं अब सिर्फ गूफा में रहने वाली डायन ही तुम्हारी मदद कर सकती है सिर्फ वही तुम्हें ताकतवर बना सकती है जिससे तुम अपने बेटे को बचा सकती हो बाबा जी मुझे ये डायन कहां मिलेगी? वो उत्तरी दिशा में मिलेगी लेकिन उससे मिलने से तुम्हारे प्राण भी संकट में आ सकते हैं अपने बेटे की जान बचाने के लिए मैं कुछ भी कर सकती हूँ सरिता उत्तरी दिशा में निकल पड़ी और गुफा तक पहुशते पहुशते उससे रात हो गई कोई है यहाँ? क्या? आज एक इंसान यहाँ खुद चल कर आया है? वो भी मेरा खाना बनने मैं आपसे मिलने आई हूँ मिलने? मुझसे? अहाँ वो भी खुद चल कर बताओ बताओ क्या बात है? सरिता ने डायन को अपने कहानी सुनाई मैं पाय दो खब। मैं ने झाल कर दोभ्फ़ाइद झाल कर दो हो भी खुद रहाँ पाई तो है लेकिन बहुत कठीन है मैं अपने बेटे को बचाने के लिए कुछ भी कर लूँगी तुम्हें मेरा श्राप अपने उपर लेना होगा जिससे मेरी सारी शक्तिया तुम में आ जाएंगी तब मैं आजाद हो जाओंगी और तुम डायन बनके यहीं गुफा में रहोगी और ना ही सूरज की रोश्णी में निकल सकोगी बाहर क्योंकि डायन की शक्तिया सिर्फ रात को ही काम करती है क्या तुम्हें यह मन्जूर है विमल को बचाने के लिए अगर मुझे डायन भी बनना पड़े तुम मन्जूर है डायन ने कुछ जादू किया और डायन की सारी शक्तियां सरीता में चली गई और अब डायन आजाद होकर एक औरत बन गई और सरीता डायन बन गई यहाँ पूरा दिन हो गया था विमल ने गाउं में जाकर मा को ढूंडा लेकिन मा कहीं नहीं मिली रात को वो घर पहुँचा तब लक्षमी उस पर बरस गई यह सब सरीता अपनी शक्तियों से देख रही थी और उसी समय सरीता डायन के रूप में वहाँ पहुची सरीता को डायन के रूप में देख कर उसके पैरों से मानो जमीन खिसक गई सरीता जोर जोर से हसने लगी जैसे तैसे रात को लक्षमी सो गई और सुभे होते ही अभी अपने भाईयों को बताती हूँ कि आपने मुझे पेलद से मारा लक्षमी दर्वाजे से पाउं बहार डाल ही रही थी कि सरीता ने अपने हाथ लंबे करकर लक्षमी के पाउं पकड़ लिये अब तुम इस चौखट के बाहर बिलकुल नहीं जाओगी एक बार फिर से लक्षमी बेहोश हो गई अब जब भी लक्षमी कुछ बेतुका करने जाती थी सरीता बीच में आकर अपने बेटे को बचा लेती और बेचारी लक्षमी डायन से डर कर घर के कोने में दुबक कर बैठी रहती विमल दिन रात अपनी मा को याद करके रोता तु कहां है मा कहां चली गई मुझे छोड़ के बेटा विमल मैं यही हूँ तेरे पास लेकिन इस डायन के रूप में यह सब सुन विमल बहुत डर जाता है दर मत बेटा बस मुझसे तेरा दुख नहीं देखा जा रहा था इसलिए मुझे यह सब करना पड़ा यह सब पीछे खड़ी लक्षमी सुन रही थी तभी सरिता ने उसे अपनी शक्तियों से दिवार पर लटका दिया जा रही हूँ मगर एक बात समझ ले मेरे बेटे को परिशान करने की भी तुने या तेरे घरवालों ने सोची तो मैं यहाँ फिर आ जाओंगी जी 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 माजी तभी तो कहते हैं मा से बढ़कर दुनिया में कुछ नहीं मा एक वरदान है जो अपने बच्चों के लिए कुछ भी कर सकती है दोस्तों हमें उमीद है कि आपको हमारी ये कहानी पसंद आये होगी तत्या हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सभी अपडेट्स के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं और हाँ विडियो लाइक और शेर करना मत भूलिएगा बाई बाई पिंकी के पती कमलेश की दुकान पर गाउं का गुंडा जग्गु दादा आता है और धमकी देखर जाता है कि अगर उसने एक लाख रुपय नहीं दिये तो वो दुकान तोड़ देगा गर में सभी परिशान होते हैं अरे सत्या नाश हो उस जग्गु का अच्छा खासा लड़का था पता नहीं क्यों गुंडागर्दी करने लगा किसी की भी जमीन हडप लेता है और अब हमारी दुकान के पीछे पड़ा है नास पीटा मेरे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ तो एक रुपया भी नहीं देने वाला उसे अरे पैसा तो दुबारा भी कमा लेंगे पर जान है तो जहान है नई पिता जी मैं नहीं दूँगा पैसे मैंने फैसला कर लिया है पिंकी कमरे में आकर सोचने लगती है मेरे पती के उपर ये कैसी मुसिबत आ गई है अरे हाँ मैं भी कितने भुलकड़ हूँ मेरे पास तो जादुई पत्थर है पर मैं क्या करूँ जगु दादा तो बहुत बड़ा गुंडा है उसका सामना मैं कैसे कर पाऊंगी पर मुझे ये करना ही होगा पिंकी प्लान बनाती है और उसे एक आइडिया आता है और वो आइडिया उस सब को बताती है सुनिए मेरे पास एक प्लान है आप जगु दादा को पैसे दे कर उन्हें घर पर खाने पर बुलाईए सब ये सुनकर दंग रह जाते हैं लो और सुनो अरे वो तुम्हारे दूर के चाचा नहीं है जिसको खाने पर बुलाया जाए जगु दादा है इस गाओं में सबसे अमीर और एक नमबर का गुंडा ओफो सासुमा मैं जो कह रही हूँ वो करके तो देखिए मैं आपको यकिन दिलाती हूँ कि कल के बाद जगु दादा हमें कभी परिशान नहीं करेगा पिंकी के कहने पर कमलेश जगु दादा को रुपय देता है और उसे अपने घर खाने पर बुलाता है अरे भई मानना पड़ेगा कमलेश काफी तरक्य कर लिया तुमने एक लाग रुपय तो बड़ा ही कम डोनेशन था जगु दादा सूफी पर बैठता है और सबसे मिलने लगता है अरे भई लता माफसी ठेक तो हो ना सुना है घुटने में बहुत दर्दर रहता है हाँ बेटा पर तुझे कैसे पता चला अरे जगु दादा सारे गाउं की खोज ख़बर रखता है और वैसे भी मेरी मा और आप तो बच्पन की सहलिया थी ना तो आप तो हमारी मासी हुई मासी कैकर एक लाख रुपे का चूना लगा रहा है कमबक्त तभी बेल बच्टी है और कमलिश दर्वाजा खूलता है तो सब दंग रह जाते है अरे एमपी सहाब आईए आईए आप कमलिश को कैसे जानते हैं अरे भई कमलिश हमारे बड़े ही अच्छी मित्र है और मैंने सुना है कि आप इनकी दुकान हडपना चाते हैं इनसे चंदा भी मांगते हैं आप अरे एमपी जी वो तो बस थोड़ा दंदे में मंदी चल रही थी तो गाउवाल उसे थोड़ी मदद मांग ली देखो जगु दादा होंगे दादा तुम अपने घर के ये हमारे पैचान की लोग है इनके साथ तुमने कुछ भी उल्टा सीधा किया तो सीधा जेल में डाल देंगे समझे फिर वहां बाग की कैदियों से चंदा मांगते फिरोगे क्या जगु घबरा जाता है और वहां से जाने लगता है जी जी में अमपी जी समझ गये हम चलते हैं हमें माफ कर दो कमलेश बाबू अर बेटा खाना तो खा लेता अरे जगु जगु दादा को भागता देख एमपी की रूप में बदली पिंकी हस्ते लगती है और सब एमपी की पास आते हैं और उनका धन्यवाद करते हैं आपको कैसे पता चला एमपी साब के जगु हमें परिशान कर रहा था आपकी बहु पिंकी है ना बड़ी ही समझदार है वो मेरे आफिस आई और मुझसे मदद मांगी क्या पिंकी ने ये सब किया पिंकी अपने रूप में वापस आ रही होती है अच्छा मैं चलती हूँ चलता हूँ मेरा मतलब है अरे ऐसे कैसे आप बिना खाना खाए नहीं जा सकते आई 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 ये नहीं नहीं फिर कभी मुझे जाने दीजिए पिंकी भागती है अरे इन्हें किस बात की जल्दी थी लगता है कोई इंपोर्टन्ट मीटिंग होगी मा हाँ भाई बड़े लोग है दिन में कुछ ना कुछ चलता ही रहता है लेकिन भगवान का शुक्र है कि आज बहु की वज़े से सब सही हो गया पर बहु है कहाँ पिंकी घर से दूर भागते भागते अपने रूप में वापस आ जाती है उफ बाल बाल बच गई आज तो एक शाम प्राची टीवी पर सिरियल देख रही होती है तब ही उसकी सास वहां आती है अरे सिरियल में तो ऐसे मगन है जैसे आज रात का खाना पड़ोस ही आकर बनाएंगे मुझे पता ही नहीं था आपने अपने बेटे की शादी पड़ोस में भी की हुई है है मतलब मतलब इस घर में सारा काम बहु ही करती है आप तो सिर्फ रोटे मौरती है अच्छो जी फिलहाल तो तुम्हाराम फर्मा रही हो चलो जाओ ये मेरे टीवी देखने का समय है अहा इसलिए मुझे फगाया जा रहा है सॉरी अब तब बिल्कुल नहीं जाओंगी प्राची की इस बात पर दोनों सास बहु के बीच टीवी रिमोट के पीछे बच्चों जैसे छीना जपटी शुरू हो जाती है जिसके बीच श्लोब भी काम से घर वापस आ जाता है आज मेरी चूहे बिल्ली की जोड़ी किस बात पर जगड़ रही है अरो तेरे बीवी मुझे टीवी नहीं देखने दे रही अरे तुम्हारे मम्मी मुझे खाना बनाने के लिए फोर्स कर रही है अरे वाँ ऐसे बेटू के रिजन पर तो बच्चे भी जगड़ा नहीं करते है अरे मुझे कुछ मत बोल, सब इसने ही शुरू किया है हाँ हाँ, जैसे आप तो बहुत दूद की धूली है न अरे बस, दोनों चुप प्राची जाओ, खाने के तयारी करो और मातो, छोड़ो तुम्हें क्या बोलू, शांती से अपना सीरियल देखो मुझे दोबारा लड़ने के आवाज सुनाई नहीं देनी चाहिए ऐसा बोलकर श्लोक वहाँ से चला जाता है जिसके पीछे पीछे प्राची भी कुछ न कुछ बड़बडाते हुए रसोय में चली जाती है हाँ, हाँ, सासु जी को तो कुछ बोलेंगी ही नहीं बस, मुझ पर ही उकम चलता है खाना बनाओ, जैसे मैं इनके घर में खाना बनाने के लिए आई हूँ इसी तरह शाम बीथती है और रात कुछ लोक और प्राची की सास खाना खाकर सोने चले जाते है लेकिन प्राची गुस्से में कुछ खाए बिना काम में ही लगी रहती है इस घर में किसी को घंटा फिक्र नहीं पड़ता, मैं खाऊं या भूख ही रहूं प्राची कुछ दिर के लिए रस्वी से बाहर जाती है और जैसे ही वापस आती है तो वहाँ दूद का भरा ग्लास देखकर हैरान रह जाती है फिक्र पूरी है, बस दिखाना नहीं है प्राची दूद पिकर सोने चले जाती है और अगली सुब़ एक बार फिर साज बहु का काटन नेटवर्क स्टार्ट हो जाता है यह तुम नहीं किया है हरे, हजीब सबरतस्ती है, मैं बोल रही हूँ, मैंने कुछ नहीं किया दोनों ने मिलकर पूरे घर को पागल खाना बनाया हुआ है यहाँ कोई नॉर्मल इंसान तो रही नहीं सकता इसलिए अब पडोसी क्या रिष्टेदार भी घर आने से कतराते है अरो सुन बेटे, तु भी चंगा, तेरी मा भी चंगी, तेरी बीवी भी चंगी, रिष्टेदार हाँ जी, आपको नहीं पता क्या गंगाधर ही शक्तिमान है, रिष्टेदार ही हाँ हाँ, बस समझ गया कभी जानवरों जैसे लड़ेंगी, तो कभी जुकल बंदी करेंगी भी मैं आप दोनों के बीच में नहीं फसना चाता सांस बहु की इस मन मौजी जोडी से परिशान होकर श्लोक अपना सिर खुजलाता वहाँ से चला जाता है चलो, अब मैं भी किर्टन में जा रही हूँ इस पर जैसे ही सांस कमरे में अपना पर्स लेने जाती है तो वहाँ नाश्ते की प्लेट रखी देख मुस्कराने लगती है और नाश्ता करके घर से बाहर निकलते हुए कुछ पैसे टेबल पर रख जाती है जिसके कुछ देर बाद सिलिंडर वाला घर आता है उमूरी मैया, मैं सिलिंडर की बारे में तो बिल्कुल भूली गई थी घर खर्च की सारे पैसे भी ममी के पास है और श्लोक से बोला तो उल्टा चार बात सुनाएंगे प्राची ये सोची रही होती है कि अचानक उसका चेहरा चमक उठता है और वो घर में आकर इधर उधर देखने लगती है तब ही उसकी नजर टेबल पर रखे पैसों पर पड़ती है जिने वो सिलिंडर वाले को दे देती है ये सब श्लोक देख लेता है अच्छा बेटे इतना बड़ा घुटाला सब के सामने मैं तेरी दुश्मन और पीट पीछे तेरी मेरी यारी इस पर श्लोक एक प्लान बनाता है और श्लोक को सब एक साथ बैठे होने पर बोलने लगता है मा तुम दोरो की बहुत लड़ाई होती है इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि प्राची को उसके घर छोड़ाओ इससे वो भी खुश रहेगी और तुम भी अचानक श्लोक की ये बात सुनकर सास बहू शाक से उसकी तरफ देखती है अरे ऐसे कैसे घर छोड़ाओगे मुझे कहीं नहीं जाना अरे तुमने बोला नहीं पर मैंने सुन लिया तुम्हें ममे के साथ रहना अच्छा नहीं लगता मुझे पता है अरे वह अरे जब बहू खुद कुछ काम बोले तो वो तुझे सुनता नहीं और अब जो इसने बोला ही नहीं वो तु समझ गया जब उसे नहीं जाना तो फिर जबर्दस्ती क्यों कर रहा है अच्छा फिर आपको मौस के घर छोड़ाता हूँ बस अब आप दोनो एक घर में एक छट के नीचे नहीं रह सकती मैं इस टॉम एंड जेरी की जोड़ी को और नहीं छेल सकता है? ऐसे कैसे नहीं रह सकते? तुम्हें इतने दिक्कत है तो तुम्हारा बोरिया बिस्तर पैक कर देती हूँ लेकिन मम्मेजी कहीं नहीं जाएंगी बेलकुल यही सुनना था मुझे अगर दोनों में इतना ही प्यार है फिर हर वक्त ये लड़ाई का नाटक क्यों करती हो? देखा मैंने कैसे मा किचन में दूद रखती है और तुम उनके लिए कमरे में नाश्ता रखती हो और कैसे वो पहले ही तुम्हारे दिक्कत समझ कर घर में पैसे रखकर बाहर जाती है अरे भई इतना ड्रामा तो डेली सोप में भी नहीं होता जितना तुम दोनों ने इस घर में पहलाया हुआ है तू हमें टॉम एंजेरी बूलता है न तो याद कर वो दोनों भी एक दूसरे को बाहर वालों की बुरी नजर से बचाने के लिए हमेशा सब के सामने लड़ते थे लेकिन अकेले में दिक्कत के समय मदद भी तो करते थे बस हमारा रिष्टा भी कुछ ऐसा ही है और वैसे भी अगर सास बहु में तू तू मैमे नहीं होती तू दुनिया वालों को कहानिया कैसे मिलेंगी